नमस्कार दोस्तों, हर विग्यान पर आपका स्वागत है थोड़ा सा नमक कर सकता है घर के कई दोस्त दूर वास्तों में नमक को नेगेटिव एनर्जी का सोसक माना गया है यह वातावरन से नकारात्मक उर्जा को एबजॉब कर लेता है इससे वास्तु के कई दोस्त दूर हो जाते हैं वास्तु में भी घर की नकारात्मक तरंगों को दूर करने के लिए नमक के कई प्रयोग बताए गए हैं उस देश ऐसे हैं जहां मरीजों को नमक की दिवारों के बीच रखा जाता है खासकर अगर मरीज मानसी क्रोगी हो नमक आसपास की रखने से वातावरन से नमी सोक जाती है जिसके साथ निगेटिव तरंगे भी होती है घर से निगेटिव एनरजी दूर करने के लिए घर में सब्ता में एक तिन नमक के पानी से पोच्छा लगाना चाहिए घर में बिना पिसा नमक रखें जिस कमरे में बहुत अंधेरा हो या गंदगी हो दो तीन बाद उसे निकाल कर कहीं दूर पानी में बहा दे घर में अगर कोई लगातार बिमार हो तो किसी कांच के कटोड़े में भढ़कर बिना पीसा नमक घर के बातरूम में रखें एक दो दिन बाद उस नमक को निकाल कर फेक दें बिमारियों का कबजा हटने लगता है अगर सरीर भारी लगे तो नमक मिलाकर गरम पानी को बालटी में लें और कुछ देर पैर डालके बैठें सरीर में मौजूद नेगेटिव इनर्जी खतम हो जाएगी तो दोस्तों ये थे नमक के कुछ फायदे घर से नेगेटिव इनर्जी दूर करने के लिए इस तरह किलापर जानकर या मैं आर्वी जान पर देता रहता हूँ लकतार बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिन सुभ हो